डॉक्टर अजैब सिंग दी पुस्तक है, मानसिक उल्जणा अते सुजा, पाग पहला जीवन दे सफर विज साधिनाल जो कुझ वी वापरद है, उसनू सविकार करो सानू अख्ये वेले कदे वी होसलार नहीं हारना चाहिदा जीवन चे सफलता प्रापत करन लेई, सानू ठीक टांग नल यतन करने चाहिदे हन जीवन दिया मुश्किलानू हल करन लेई, मेनत जान जदो जैद करने चंगी गाले पर हर मौके जोश्वे चौन दी बजाए, अपना मानसिक संतुलन कायम रखना जरूरी है जदो पती-पतनी इकठी रन्दे हन, ताओ जिनना खोश रह सकदे हन, उनना ही खोश रहन दी कोशिश करने चाहिदी है जे कदे-कदे उनना दे दर्म्यान तकली फान जा मुश्किला आजान दिया हन, ताईनानू स्यान पनाल हल करन दी कोशिश करो इस रिष्टे विच कदिवी कोई वड़ी द्राड ना पैन दियो सदा इस रिष्टेनू सुधारन बारे सोचो मानसेक उल्जनातु बचन्दाई सब्तों वदिया टंग है पहला लेक व्याउत्ता जीवन्दा महत्तब व्या करवाना एक बहुत वड़ी जिम्मेवारी वड़ा कम है अते जत्ता कसी इस नमी जिम्मेवारी नू संबालन लई पूरी तरां त्यार नहीं हुंदे सानू व्या नहीं करवाना चाईदा व्या तो बाद खुशियां पर याजीवन बतीत करन लई सानू बहुत यतन करंदे लोड है व्या करवाके छेती ए गरंटी नहीं दिती जा सकदी के लड़का ते लड़की सौखी तरां इकठी रह सकदे हन क्योंके दोहां दा अंदरूनी सुबाव वक्खो वक्रा हुंदा है लड़के जिते कुदरती तौर ते बलवान तरकवान ते बुद्धी मान हुंदे हन उत्थे लड़किया ज्यादा नाजुक कोमल ते जज़बाती हुंदे हन फेर वियो सुबाव की कदूजे नू अपने वाल खिच दे हन व्यातो बाद लड़का ते लड़की होडी होडी किदू जेदियां पावनावानू जाननां ते समझना शुरू कर दे हन इस तरह समेदे नाल नाल उना दुहां विच अडोल प्यार, सतकार ते विश्वासता पकारिष्टा काइम हो जान्दै यों ओ कारवेच हर मौक के मुताबक शान्ती ते एक सुर्ता दा महौल स्थापत करके अपने ग्रिस्ती जीवन नूं अगे तोर सकते हन पर व्यातो बाद चगडे ते निरास्ता दी कई कारण हो सकते हन उदारंदे तोर ते जे लड़के ते लड़की दा आर्थेक पिछोपकडिक को जया नहीं एक साथी बहुत अमीर है ते दूसरा गरीब परिवारनाल सबंद रख दै ता संबावना है कि उना विच सुर्हेंता जा चगड़ा पैदा होवे जे लड़की अमीर परिवार विचों है ता उनू अपने गरीब पती देकार विच रेना उखा लगेगा इस तो इलावा किसे साथी दी माडी सेथ वीच अगड़े दा कारण बन सकती है माडी सेथ वाले साथी दा जीवन विचों उत्षा कटना लाजमी है माडी सेथ संबोग दा अनन्द मानन विच वी रुकावट पैदा कर दिये कई अंदरों नी कारण वी चगड़े दा रूप तारन कर लेंदे हन जिना दस बंद लड़के दे लड़की दे वक्खो वक्खे वक्खो वक्स बाते आध्ता नाल है एकुछ गल्ला हन जेडियां व्याकता जीवन दी खुशी नूँ कटाओं दिया हन इसलिए व्या तो पहला इना सारियां गल्लावल उचे चाते आन देना जरूरी है व्याक कोई अजई सेर सुपटे वड़ी यातरा नहीं जेडिके हनीमून तो बाद खत्म हो जान दिये ये जीवन दा एक ओखा सफर है जड़ा सारी उमर जारी रेंद है व्याक केवल एक समाजिक बंदन ही नहीं है हिंदू फिलास्फी अनुसार व्याक करवाण दे तेन मुख मन्तभण पहला है जीवन दी मुडली लोड काम वासना दी पूर्ती दुज़ा है पतिबाशाली आलाद पैदा करन लई खास विदी दा परियोग ए विदी एक पूजा करन वांग है इसता जिकर अगे कीता जाएगा तीजा है तार्मिक फरजानु पूरा करना पाव ग्रिस्ती जीवन दे नाल नाल अपना आत्मक विकास वी करना यो आदमी ते औरत दर्म्यान ए पवित्तर बंदन सुमाजिक ही नहीं तार्मिक बंदन भी है हिंदू तरम बिच व्यानु अमर्स बंद समझया जान्दा है जिड़ा के किसे साथी दी मौत तो बाद भी काईम रन्दा है इसलही व्यातो बाद निज्जी रुचियानु बहुत काट महत्ता देनी चाही दिये सानु परवारिक ते सुमाजिक फर्जावल ज्यादा त्यान देन दी लोड है व्यातो बाद पती पतनीनु सदा खोश रहन ली हर मौके आपस विच समझाता करन दी लोड है व्या एक सिखन वडी कला है ते इस कला दा सबंद स्यान पनाल है जो हर मौनुक सारा जीवन सिख दारंदा है व्यादे निर्मान ली प्यार बहुत महत्ता पूरण है क्योंकि आपसी प्यार व्योता जीवन दी खोशी नूं काइम रख सकता है पर प्यार दी प्राप्तिली कुर्बानी करन दी लोड है इस रिष्टे नू विक्सत करन लई तिन मुडलियां लोडा हम पहला जीवन साथी दी सही चोन पावो सोना होवे देखन नूं चंगा लगे दूसरा है प्रस्पर समर्पन समर्पन करन लई सानू अपने साथी दा सुबा इरादा ते आत्ता बारे फूरी तरा पता होना चाहिए एक कुछ दिना जा मिहने दा कम नहीं है किसे दे सुबा ते रादे तो जान हो ले सानू कई साल लग सक दे हन तीसरा है आपसी हुंगारा इपावना कुदरती तोरते पहलियां दो लोडान दी पैरवी कर दी है ते इहो प्यार दी शान है जदों सानू आपसी हुंगारा मिलना शुरू हो जाए ता समझो साथा प्यार विक्सत हो गया है हुनसी होसले नाल जीवन दी हर मंग नों पूरा करन ले त्यार हो जान दे हां विवाहिक जीवन वेच खुशी यतन करन तो बिना नहीं मिल दे किसे गल्त फैमी तो उपजिया तलाक वी साड़े जीवन वेच खुशी नहीं लिया सकदा तलाक ता इस गल्वल इशारा करदा है कि मनुख ने अपने जीवन वेच निराश हो के हार मान लई है पर अजकल परिवारक जीवन वेच चगड़े ते तलाक वद रही हैं व्याद तो बाद असलवेच एक दूजेनू समचनले काट तो काट तेन जा चार साल लग जान दे हा पतनी चोंदी यह दा पती स्याना ते वफादार होवे उस्वेच मर्दां वाले सारे गुण होन ते वकार विच रहके परिवार दे फरजानू जिम्मेवारी नालने बावे पती भी अपनी पतनी तो तिन गलांदी मांग करदा है पहला वो इक चंगी स्वाणी बने उकार चे सफाई रखे तेरे सोई दे कामच पूरी तरा निपुन होवे दूसरा वो अपने स्रीर ते सेतनू ठीक ठाक रखे ताके बच्चे तां द्रुस्त पैदा हुन तीसरा वो इक चंगी मां बने पाव उसनू बाल मनो विज्ञान दा सई ग्यान होवे तांके अपने बच्चे आंदा पालन पोशन ठीक डांग डाल करे हर पती इना तिन्ना महत्तपूरन मंगाउं पर जूर दिन दे जेडियां समझदार पत्रियां इतन्ने मंगा पूरियां कर दिया हन उना दी कारविट बहुत इजज़त हुन दिये ती उना नू अदर शौरतां किहा जन दे अजिहा परवार सबतों खुश किस्मत परवार बन सकदे फिर कोई भी पती खुशी ते शांती लबनली कारतों बार नहीं जा सकदा तनवर डॉक्टर अजैब सिंग दी पुस्तक मानसिक उल्जना ते सुजादा दूसरा लेक पती पतनी दा आपसी सबंद की पती ते पतनी चगडा करन तो बगैर भी कठे रह सकदी हन उत्तर है हाँ, पर इस समझना ज़रूरी है कि जित्ते प्यार है उत्ते सब कुझ है प्यार साधे जीवन विच चंग्याई प्यादा करदा है चगडे ते मत पेद प्यारूं खतम नहीं कर सकदे जे पती ते पतनी दो में आपस विच प्यार करन ताओ आपो अपने टांगा नू सारी कठे रह सकदे हन फिर उना दा प्यार कदे भी मिट नहीं सकदा महत्तपूरण गाले है कि उना विच पवित्तर प्यार दा रिष्टा स्थापत होना जरूरी है प्यार दा संबोग नाल जा बुद्धी नाल कोई सबंद नहीं है प्यार दा सबंद स्यान पनाल है समर्पन नाल है प्यार नू शब्दां विच नहीं दस्या जा सकदा पती ते पतनी दा ये मिलाप शब्दां दे खेतर तो परे है पर जे ओ दो में कठे बैटके अपने दिल दियां गल्ला सांजियां कर सकदे हन ता उना दी ताकत दुगणी ने सुगों कई गुणा बद जान दिये ते ओ सदा खोश रह सकदे हन जे पती ते पतनी व्यातो बाद मौत दे पलता किक दुझे प्रती सुचेत रह सकदे हन ता समझ लोगन दा पस्विच प्यार है प्यार कदे भी कट दा जवद्दा ने कदे-कदे अजय करेलू हालात जरूर पैदा हो सकदे हन जड़े प्यार नू तुंदला कर दे हन पर सच्चा प्यार पती ते पतनी दिर्म्यान फिर चंगे हालात पैदा करन दे समराथ होंदा है इस करके पहली गले है कि पती ते पतनी दे दिर्म्यान प्यार दा रिष्टा स्थापत होना जरूरी है जित्थे प्यार है उते तलाक कदी भी ने हो सक्दा तलाक उस्वेडे हुंदः चतो पती ते पत्नी आपस विच संतुष्ट ना हुँ उना दिया आधितां ते सुबा वकवख हो सक्दी हैं उना विच एक दूजी दियां पावनामानू समझन दी काट वी हो सकती है स्यानी लोग इस गल्नू चंगी तरहां समझ सकती हन के तलाक किसे समस्यादा हाल नहीं है तलाक नाल कई होर नमिया समस्यामा शुरू हो जान दी हन पतानी लोग किस गल्म के में समझ देहन पर मेरे ख्याल अनुसार इक आदमी दस बंद इक औरत नाल है ते इक औरत दस बंद इक आदमी नाल है इस बंद केवल प्यार जा संभोग दी द्रिष्टी तों ही महत्तपूरण नहीं है सगोज जीवन प्रती सारे द्रिष्टी कों तों महत्तपूरण है फेर वी जदों सी अनुशासन ही इन टांग नाल रहके मरदानगी ते नारितव सुबादे गुणांदी कीमत नू नहीं समझ दे ते जानवरा वांग मिलाप तक सीमत रहन देयां तद तलाक लाजमी होएगा असी तलाक नू रोक नहीं सकते मैंनू इस गल्दा पता है कि कोई वी तलाक करना नहीं चांदा पर फिर वी तलाक हो जानदा है क्योंकि असल विच बहुते लोग इस गल्नू नहीं समझ दे कि प्यार की है modern society ने प्यार नू बहुत गल्द समझेया है ये गल्द ठीक है कि समर्पन प्यारदा रूप है फर्ज प्यारदा रूप है ते समझदारी वी प्यारदा रूप है पर सम्बोग प्यार तो वक्रा है दोहा नू ब्राबबर नहीं रख्या जा सकदा प्यार वीच किसे दे गुण नहीं वेखे जान दे हर साथी च कुछ न कुछ उनताया होनियां सुभावखन पर बिना शर्थ साथी नू कीता प्यार जीवन नू रौचिक ते सफल बनाण वीच सहाई खुंदा है मनुख देवे हार नू सपष्ट तौर ते तिन पक्खां तो कंट्रोल कीता जा सकदा है उच्छा स्रीरक मिलाप ते प्यार नल असी यह न तिनना विच्छों एक दो जाप तिनना पर योग करके देख सकदे हैं पर स्रीरक मिलाप ता अर्थ प्यार नहीं कड़ना असी इस तो बिना वी किसे नू सारी उमर प्यार कर सकदे हैं असी प्यारं तो बगेर वी स्रीरक सबन्द कायम कर सकदेयां असी प्यार ते संभोग तो बगेर वी अपने उथ्षा नू जारी रास्ट रख सकदेयां पर मुख गले है के प्ति ते पतनी नू बच्चयान दे हित लिया पस्विच प्यार नू भदवना चाहिः ये प्यार केवल स्रीरक नेड़ता तक की सीमत नहीं होना चाहिदा उनानों जे या गल्लावलते आन देना चाहिदा जिडिया दोहानों पुसांद होना कई विशे हो सकते हान जिमें के साहित पढ़ना, संगीत सुनना, योगा, चितरकारी करना, इकठे सैर करना, पहाडां दे यातरा खेडा आद पती ते पतनी विले समे काट तो काट एक कंटा जये विशे बारे गल्लाव कार सकते हान जिस विशे विच दोहानों दिल्चस्पी होगे इस तरह उना दा ज्यान वी वदेगा, ते एक दुझे प्रती प्यार वी वदेगा पती नू अपनी पतनी विच्चू, ओधा शोग जा विशेश रुची लबण दी लोड़े ते पतनी नू पती विच्चू, चंगी यान सुम्बाव नवा दोहानों एक दुझे विच्चू, विशेश परशंसा करन यो गुण लबणे चाई दी हान इक दुझे विच्चू, मिस योनिवर्स या मिस्टर योनिवर्स लबणा इलू इलू जा माई डालिंग, माई डालिंग तक सीमत रहन नाल निराष्टाई मिलेगी जे पती ते पतनी ये हो जी यान फोकियां गलां खोजणगे ता उना दा आपस विच गुड़ा प्यार नहीं हो सकदा जे माता पिता एक दुझे नू दिलों प्यार कर दे हूँ ता बच्चेयां दी शक्सियत दावी संतुलत विकास हुनदा है ते बच्चे भी सच मुच अपने माता पिता उपर मान मैसूस कर दे हैं इसलिए कर्च प्यार दा वातावन बनावल दी बहुत लोड है क्योंके प्यार तुझे सानू चंगे जीवन दी प्रेर ना मिल दी है युनान दा महान फिलासफर सुकरात अपनी पतनी जिन थिपी नू बहुत प्यार करदा से जदों मार्केट विच सौधा जा सबजी लेन जानदा तो अपने दोस्तानाल ब्रह्म विद्यादियां गल्लां करनियां शुरू करदेंदा से उस्वेरे दस वजे सबजी लेन जानदा ते शामनू पांज वजे कार वापस मुगदा पतनी उडीक विच बेचैन हो जानदे बहुत दुख देन वाली थे चगडालू औरत से उस सुकरात नू सुस्त ने कमाते बेकार आदमी केंदी इक दिनों ने गुसेच सुकरात उपर गरम पाणी पादेता सुकरात ने क्या अजे तक ता बदल मंडला रहे सी उनों गर्ज के वर्खा कर रहे हैं जिन थे पीने हर मौके सुकरात दे प्यार नू पर्खया पर सुकरात कदे गुसे ने सी होया क्योंकि उस्याना सी ते दिलों अपनी पतनी नू प्यार कर दा सी इसलिए सब तो महत्त पूरण समझन वड़ी गल खोर कुझ वी नहीं सिर्फ प्यार है सानू प्यार हूं विक्सत करन दे टांग ते तरीके लबणे चाई दे हन स्रीरिक्स बंद तूं कदेवी प्यार उत्पन नहीं हो सकता इस गल दा पती ते पतनी दुहानू पता हूना चाईद है स्रीरिक्स बंद नाल प्यार दी परिबाशा नहीं दित्ती जा सकती एक कदेवी प्यार प्यार प्यदा करन वड़ा यंतर नहीं बन सकता इसलिए इसनू प्यार दी ब्राबर नहीं समझना चाईदा प्यारिक दुजे दियां पावनामानू समझन्दा नतीज है इस गलतो जाणू होके साड़ा ग्रिस्ती जीवन पूरी तरह शांत मई एक सुर्थी सुरीला हो सकत है इस एक सुर्था ते प्यार नू हासल करन ले पती थे पतनी दोहा नू मंतर मैडिटेशन ते योगा आसन दा इकठे अभियास करना चाहिए इन आ विदियां दा वर्नन इस पुस्तक दे दूझे पागज केता जाएगा जी उ इकठे सौन दे हान, इकठे खां दे हान, इकठे रन दे हान तो ओ इकठे योग भी आस क्यों नहीं कर सकते जदों सी इकठे मेडिटेशन कर देयां तो साड़ी मांसी का वस्था इकोजी हो जान दिया ते प्यार दा विकास हुन दे ए प्यार पती ते पत्री नों होर नेड़ी कर दे फिर बहुत सारियां करेल उसमस्या मां अपनी आप हल हो जान दिया हन ते कार विच सारी उमरी कठी रहना सौखा हो जान दे तालवाद